क्या नाम है आपका?
जी नहीं, मुकेश राय नाम है हमारा। नहीं, मैं पूर्व प्रधान रहा हूँ, ये बगल का एक गांव है रैनी ग्राम पंचायत हमारी है, मैं प्रधान रहा हूँ वहाँ पे। और मैं यहाँ पे पाँच साल मान लीजिए जब से मैं प्रधान हूँ तब से इस ज़िले में हूँ। मुख्तार का हमने दौर तो देखा ही है।
दौर देखा है, क्या था दौर?
जी, दौर देखा है हमने। दौर ये देखा है कि 2005 में मैं एलेवेंथ में था और इन्हीं रोडों पे घूम घूम के पा, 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 हाँ खुली जीप में वो वही वीडियो आप भी देखोगे।
अच्छा, खुली खुली जीप में।
उसके बाद मैं मुख्तार को केवल एक बार देखा हूँ, सिंगल एक बार मेरे विद्यालय में आया था तब तभी देखा हूँ। इसके बाद मुख्तार के लोग या मुख्तार से जुड़े लोग आता आती रही बातें कि मुख्तार के लोग हत्या करा दिए, मुख्तार के लोग मरवा दिए, चाहे मुख्तार के लोग आ जी 2005 में मुख्तार घूम घूम के यहाँ पे ए, क्या नाम सलाहाबाद में गोली चली और जगहों पे, जबकि छोटा मामला था, मामला को वहीं दबाया जा सकता था।
नहीं नहीं, 2005 वाली बात, 2005 वाली बात पूरी तो करिए।
आप सिटिंग विधायक थे, आप चाहते तो इस तरह का बड़ा बवाल नहीं होता, लेकिन उस मामले को मुख्तार ने उकसाया और उस समय तत्कालीन मुख्यमंत्री थे मुलायम सिंह जी।
हम्म,
मुलायम सिंह जी रोकने का प्रयास नहीं किए, गोलियां चल रही थी पुलिस वाले पे, पीएससी वाले पे गोली चल रही थी, लेकिन मुलायम सिंह की ये औकात नहीं थी कि वो रोके लोगों को, क्योंकि उनको तो एक तरफा एक समाज और एक धर्म की राजनीति करनी थी। आज जहां हाँ नहीं कार्रवाई की है, कार्रवाई करते तो गोली चलाने वाला, आप बताइए कि आज योगी जी की सरकार है, मैं मैं योगी जी का समर्थक नहीं हूँ, भाजपा का समर्थक नहीं हूँ, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि इन पांच सालों में क्यों नहीं दंगा हुआ?
मतलब दंगा चल रहा था और मुलायम सिंह यादव कार्रवाई नहीं कर रहे थे।
अगर दंगा पांच में हुआ, इसमें पांच पांच में ही उसको हीरो बनाया गया। हम किसी से डरने वाले लोग नहीं हैं, हम जानते हैं कि मुख्तार यहाँ पे बहुत से लोगों को मरवा दिया, उनके लोग मार दिए। आज ये हो रहा है कि भाई कार्रवाई हो रही है, तो आप तिलमिला काहे रहे हैं? क्यों और लोगों पे कार्रवाई, और लोगों पे कार्रवाई नहीं हुई है?
कौन
ये नहीं, जैसे आप आप जिसे मैं ये कर रहा हूँ, राजा भैया पे भी कार्रवाई हुई, राजा भैया पे आज क्यों नहीं कार्रवाई हो रही, ये सवाल उठ सकता है। मैं इस चीज को कहूंगा, मैं भी कहूंगा, लेकिन जैसे इस जो Mau की बात है कि Mau को जहां होना चाहिए था, नहीं मैं, मैं, जी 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 वो बातें हैं।
सुशील सिंह से भी कार्रवाई नहीं हुई, ये भी बात होती है।
जहां Mau था, कल्पनाथ राय का Mau है, किसी मुख्तार और किसी अब्बास का Mau नहीं है। इस जिले का वो नेता था कि इस जिले को आजमगढ़ से अलग करा के इस जिले को एक अलग आयाम दिया। जिस तरह की कचहरी हमारे पास है, जिस तरह का कार्यालय हमारे यहाँ है, अगल बगल के पूरे पूर्वांचल में किसी जिले के पास नहीं है। लेकिन हम पांच के बाद, उस दंगे के बाद केवल मुख्तार के उस चंगुल में फंस के रह गए। यहाँ के लोग, यहाँ के लोग ये बताइए कि उसको क्यों जिता के विधायक बना के भेज रहे हैं? यहाँ के लोग विधायक बना के भेज रहे हैं और वो बार बार आ रहा है और बार बार हमारे यहाँ की सड़क है, उस, उसकी गोदाम है, इतनी खराब सड़क है हमारी कि हम अगर वहाँ से निकल जाए मोटरसाइकिल लेके तो Mau आते आते मेरी शकल पहचान में नहीं है, आधार कार्ड दिखा के हमको अपना पहचान बताना पड़ेगा कि हम भला व्यक्ति है। ये स्थिति है। यहाँ पे मुख्तार के आने से ठीक है माफिया राज बढ़ा, लेकिन विकास वहीं एकदम ठप हो गया। कल कल सुनिए सुनिए सुनिए, कल्पनाथ राय का जिला आज विकास के नाम पे एकदम ये लगता है कि किसी माफिया के नाम पे हम जाने जाते हैं। अरे जी जी जी।
क्या नाम है आपका?
मुकेश राय।
मुकेश। मुकेश, सदर विधानसभा ही मुख्तार के पास है ना, बाकी तीन चार विधानसभा तो बीजेपी के पास है।
जी। हाँ, तीन चार विधानसभा ना, हम नहीं नहीं अब नहीं, एकदम नहीं हुआ।
क्या बाकी वहाँ बा, बाकी जगह भी काम नहीं हुआ?
और विधानसभाओं में चले जाइए, हमारे यहाँ के एक मंत्री हैं मधुबन विधानसभा से दारा सिंह चौहान जी, तो वो हमेशा खिलाड़ी हैं, वो जिसे मौसम वैज्ञानिक कहा जाता है, तो कूद कूद के कभी भाजपा में रहते हैं तो कभी सपा में रहते हैं तो कभी बसपा में चले जाते हैं।
हाँ।
वो अपने जाति की राजनीति करते हैं। यहाँ के लोगों में, यहाँ देखिए, हम अगर भूमिहार बिरादरी से हैं तो हम भूमिहार की राजनीति करेंगे, बाबू साहब हैं तो बाबू साहब की राजनीति करेंगे। चूंकि आज जो पार्टी, हाँ ठाकुर को, यहाँ आज जो राजनीति हो गई वो धर्म की राजनीति हो गई है, जात की राजनीति हो गई है।
अच्छा बाबू साहब आप लोग ठाकुरों को कहते हैं। हाँ।
अगर वो चौहान नहीं होते, मैं कह रहा हूँ उनसे अच्छे नेता हैं यहाँ पे, हमारे यहाँ अतुल कुमार अंजान जी हैं, वो चौहान नहीं होते तो उनको कोई पूछता नहीं। वो अपने बिरादरी की राजनीति कर रहे हैं, लेकिन कभी विकास पे ध्यान नहीं दिया।
अच्छा ठीक है मुकेश, मुकेश ठीक है ठीक है मुकेश, अच्छा ठीक ठीक है मुकेश, अब ना मैं चाहूंगा कि आप सुनिए अभी लोगों को, अब दूसरे लोग भी जवाब देना चाह रहे हैं उनको सुनेंगे।
यहाँ की समस्या एज it is बनी हुई है। जी जी जी।
शादाब आप कुछ कहना चाह रहे हो, बताओ।
जी, इन्होंने अभी Mukhtar Ansari का जिक्र किया, मेरे भाई ने कहा तिल मिला गए हम Mukhtar Ansari के
नहीं नहीं, ये तो ये ये तो
नहीं नहीं
कार्रवाई पे।
ये बोल रहे थे।
ठीक,
हाँ।
नहीं तो Mukhtar Ansari का नाम लेने से या उन पे कार्रवाइयों से मैं क्यों तिल मिलाने वाला हूँ?
चलिए
आज तक मैंने उन्हें वोट तक नहीं दिया है। और अगर वास्तव में Mukhtar Ansari अपराधी हैं तो उन पर बिल्कुल कार्रवाई होनी चाहिए।
बात ठीक।
लेकिन जिस तरह से एक चेहरा बनाया जा रहा है Mukhtar Ansari को, आपने देखा होगा आज से पहले अगर दो चार साल योगी सरकार के आने से पहले की बात करें तो Mukhtar Ansari को पूर्वांचल से आगे लोग नहीं जानते थे, लेकिन मुख्यमंत्री ने सीधे Mukhtar Ansari को एक मुस्लिम चेहरा बना के इस तरह कार्रवाइयाँ किया। छोटी सी भी कार्रवाई मीडिया में इतना बढ़ा चढ़ा के दिखाई गई कहीं ना कहीं, और योगी जी ने टारगेट किया कि उनको पंजाब से यूपी ले आना है तो यूपी ला के पता नहीं क्या कर देंगे, जबकि मुझे तो नहीं पता कि बहुत कुछ कार मतलब नुकसान ज़ाती तौर पर Mukhtar Ansari को पहुँचाया जा रहा है। Mukhtar Ansari के नाम पर बड़े सारे लोगों पे कार्रवाइयाँ हो रही हैं, उसमें हिंदू मुस्लिम सभी शामिल हैं, लेकिन एक मुस्लिम चेहरा बनाकर बस पेश किया जा रहा है Mukhtar Ansari को, जो ऐसा नहीं है, बिल्कुल नहीं।
हम्म। अच्छा,
और किसी चेहरा होना भी नहीं चाहिए, धर्म और जाति
Mukhtar Ansari को Mukhtar Ansari को मुस्लिम समाज का चेहरा नहीं होना चाहिए।
चेहरा बना। मुझे तो लगता है कहीं अंदर से योगी जी और Mukhtar Ansari में कोई दोस्ती तो नहीं, क्योंकि इतना बड़ा इतना बड़ा चेहरा जो बना के पेश कर दिया है Mukhtar Ansari को कि मुसलमान दिखाया और इतनी कार्रवाइयाँ कर दिया, मुख्यमंत्री का सीधा निशाना पंजाब सरकार वर्सेस यूपी सरकार हो रहा है।
अच्छा। हाँ। हाँ।
तो Mukhtar Ansari को Mukhtar Ansari को इतना बड़ा योगी जी ने बड़ा बनाया Mukhtar Ansari को।
अच्छा, मतलब इत, इतना बड़ा चेहरा बना दिया। अच्छा, योगी जी ने।
Mukhtar Ansari इतने बड़े नहीं थे जितना बड़ा योगी जी ने बना दिया।
यार ये बात तो तुम बड़ा रोचक बात कह रहे हो कि, कि Mukhtar Ansari योगी जी में डील हो गया है।
हाँ नहीं, आज देखिए, आज से पहले अगर बात करें टीवी, अब पता नहीं डील हुआ कि नहीं, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ, ऐसा नहीं कह रहा हूँ, ऐसा नहीं कह रहा हूँ डील हुआ कि नहीं हुआ, लेकिन Mukhtar Ansari इतना बड़ा चेहरा नहीं थे।
मतलब ये ये और ये वीडियो देख के योगी जी और मुख्तार दोनों लोग एक बार परेशान हो जाएंगे, मैं बता रहा हूँ।
नहीं नहीं, दोनों लोगों से मैं बड़ा बड़ा छोटा सा आदमी हूँ, बहुत छोटा सा पत्रकार हूँ, तो आ, बातों का बुरा नहीं माने।
नहीं नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात <laughs> अरे यार अब ये भी कह रहा है कि बातों का बुरा मत मानिए।
नहीं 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 नहीं, या अगर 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 आपने अभी बताया, जैसे बताया जाता है Mukhtar Ansari इतने बड़े बाहुबली हैं और योगी जी तो मुख्यमंत्री हैं, तो हाँ हाँ, अगर बुरा मान जाएंगे तो मेरे लिए दिक्कत होगी।
हाँ हाँ यार एक सेकंड, अब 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 सुनो, मेरा सवाल है। मुख। <laughs>
अरे यार।